लिस्बन पुर्टगाल का दिल और दुनिया के पुराने तारीखे शहरों में से एक शहर है इस शहर की हवाओं में एक पुरानी कहानी महसूस होती है जो हर कदम पर आपको अपनी तरफ खीचती है हेलो दोस्तो मैं हूँ आपका दोस्तर होस्त और आज हम चलेंगे लिस्बन के रंगों से भरपूर रास्ते पर जहां तारीख तैजीद और मार्डन जिन्दगी का अनुखा मेल है ये शहर अपने तिलस्मी गिले नेरो गलियां और आजादाना रूह के लिए मशूर है लिस्बन का बेलम टावर देखते ही आपको महसूस होगा कि आप वक्त के पिछले दौर में चले गए है ये गिला सिक्स्टीन सेंचुरी का एक अजीम शहकार है जो पराने जमानों में शहर की सिक्यूरिटी के लिए बना था इस गिले से अगर आप दूर निगाहें डालें तो दरिया का वो मनजर नजर आता है जहां से क्रिस्टोफर कॉलंबस ने अपनी पहली तारीखी रवानी की थी लिजबन का एक और मशूर मकाम है जो आपको दरूर देखना चाहिए वो है क्रिस्टोरी स्टेचू ये अजीम शाकार अल्ला की अजीम शान का इजहार करता है और अपनी 28 मीटर लंबाई के साथ ते जो दरिया के किनारे खड़ा है बरजील के रियो देजनेरियो में मौझूद क्राइस्टा रिडीमर स्टेचू से मतासिर इस स्टेचू को 1959 में मकमल किया गया था यहां से आपको लिजबन और देजो के शानदार मनजर का नजारा मिलता है अगर आप लिजबन आ रहे हैं तो इस मकाम पर ज़रूर आएं यह एक रूहानी और तारीखी तजर्बा होगा और फिर हम बात करें लिजबन की ट्रॉम राइट्स की जो इस शहर का एक दिल्चस्प तजर्बा है अबल्ष्ट करीखी Americans क्तारीक टुआ होगा रहे हैं precisa करेंगरा मिलिन अजबन झालवे शहर को इस शिया है भातो क्तारीक बालवेरे कन से आपवड़े को प्र Reach ताहत्ति की नोपिस की पर सेवा़िया पर आपका को पालोगा ट्रॉम पर सफर करना आपको लिजबन के हर रंग और मंजर का हिस्सा बनाता है शहर के पहले हिल्टॉप पर जब ट्रॉम से निकलते हैं तो नीचे दरिया का मंजर और आस्मान में उभरते हुए सूरज का रंग देखने का अपना ही मज़ा है लिजबन का रोस्यो स्कुएर शहर की रू है यहां की चाए, खाने और लोकल मार्केट आपको शहर की असली जिन्दगी से मिलाती है शाम को जब सूरज अपने सफर का आखरी मरहला यद और तैकर रहा होता है तो शहर की रोश्णियों का अक्स दरिया में चमकता है और लिजबन एक कहानी की तरह महसूस होता है जो कभी पुरानी नहीं होती झाल पुरानी जो जो का आखरी में चमकता है और दोस्तों जब लिजबन का जिक्र हो रहा है तो हम वास्को डिगामा ब्रिज को कैसे बोल सकते हैं यह पुल यॉरप का सबसे लंबा ब्रिज है जो तावुस रीवर के ऊपर 17.2 किलो मीटर्स तक फैला हुआ है यह ना सिर्फ एक मौडर्न इंजिनरिंग का शाकार है बलकि पॉर्टिकल के दरियाफ करने वाली रूह की याद दिलाता है वासको डिगामा के यॉरप से इंडिया के समद्री रास्ते का पता लगाने की याद में 500 साल के बाद 29 आफ मार्श 1998 में इस ब्रिज को बनाया गया था इस ब्रिज पर सफर करना एक अनोखा तजर्वा है जहां से आप शहर और दरिया दोनों के हसीन मंजर का लुटफ उठा सकते हैं ये पुल लिस्बन की पुरानी तारीख और नई दुनिया के दर्मियान का एक खुबसूरत तालुक है जो आपको याद दिलाता है कि ये शहर हमेशा से दरियाफ्ट और तजर्वात का मरकज रहा है तो दोस्तों अगर आप लिस्बन नहीं गए तो समझने के एक तारीखी जादू से बचे रह गए ये शहर की खुबशूरती यहां के लोग और इसके मनाजर आपको महसूर कर देंगे अमीद है कि आपको हमारा ये सफर पसलाया होगा मिलते हैं किसी और सफर पर जैहें